आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ट्विस्टेड रोल समोसे की रेसिपी। ये फ्रेंड समोसे इतने क्रिस्पी और इतने टेस्टी हैं कि इसके आगे आप नॉर्मल वाले समोसे खाना तो भूल ही जाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं पारुल गोविल स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Govil's Kitchen में। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल Govil's Kitchen को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं क्रिस्पी Twist samosa. इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे दो कप मैदा। अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक और फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। यहाँ मैंने हाफ टेबल अजवाइन यूज़ की है। उसी के साथ चार से पाँच चम्मच हम डालेंगे इसमें ऑयल और अब हम मैदा को अच्छी तरीके से बाइंड करके देख लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैदा हमारी अच्छी तरीके से बाइंड हो रही है। अब हम लेंगे नॉर्मल टेम्परेचर का पानी और अपनी मैदा को मलकर एक टाइट डो बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसके लिए एक सख्त डो बना लिया है और हल्का सा लगाया है इस पे ऑयल और इसे हल्का सा अच्छे तरीके से मसल कर अब हम इसे रखेंगे दस मिनट के लिए रेस्ट पर। डो को रेस्ट पर रखकर अब हम करेंगे इसके स्टफिंग की तैयारी। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर लिए चार उबले हुए आलू और मैं इसे कद्दूकस कर लूँगी। आप इसे मैशर की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं। बस बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें वो आलू के कोई भी मोटे-मोटे टुकड़े ना रहें। आलू को हमने अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे एक गाजर जिसे मैंने बहुत बारीक बारीक चॉपर से काट लिया है। आधी शिमला मिर्च मैंने इसमें यूज़ की है, वो भी मैंने बहुत बारीक बारीक कट कर ली है। उसी के साथ मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा हरा धनिया और दो हरी मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से स्पाइसेस। स्पाइसेस में मैंने इसमें डाला है दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा मैंने मैंने इसमें डाली है हल्दी कलर को इन्हेंस करने के लिए और एक टेबल स्पून मैंने इसमें डाली है कश्मीरी लाल मिर्च।
एक पिंच।
उसी के साथ फ्रेंड्स अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून अमचूर पाउडर। आप इसकी जगह नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। उसी के साथ मैंने यहाँ पे डाला है एक टेबल स्पून चाट मसाला। इससे फ्रेंड्स इसकी स्टफिंग का जो टेस्ट है वो दुगना हो जाएगा। अब हम इस सब चीज़ों को करेंगे मिक्स, लेकिन उससे पहले हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक। नमक के साथ ही स्टफिंग की बाइंडिंग के लिए मैंने इसमें यूज़ किया है four table spoon cornflour. Cornflour डालने के बाद फ्रेंड्स हमें इसे रखना नहीं है। अब हम इसे तुरंत ही करेंगे अच्छी तरीके से मिक्स। देखिए फ्रेंड्स, स्टफिंग हमारी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है और आटा भी हमारा बिल्कुल तैयार है।
अब फ्रेंड्स, इस मैदा में से मैं दो लोई बना लूँगी। फ्रेंड्स, ये लोई हमें पराठे से थोड़ी सी बड़ी लेनी है। आप देखिए, आप इस तरीके से इसे इस प्रकार से इसकी दो लोई बना लें और बची हुई मैदा को साइड में रख दें। अब दोनों पूरियों की लोई की फ्रेंड्स हम इसे साइड से हल्का सा प्रेस करेंगे और इसे बहुत अच्छी तरीके से चकले पर पतला सा बेल लेंगे। हमें दोनों ही पूरियों को बनाकर बेल कर तैयार करके रखना है। मैंने एक पूरी बेल के तैयार कर ली है। देखिए, इसकी थिकनेस भी हमें बिल्कुल पतली रखनी है, जैसे हम पराठे बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरी दोनों पूरियाँ बनकर हैं बिल्कुल तैयार। अब एक पूरी पे हम रखेंगे स्टफिंग। अब फ्रेंड्स, स्टफिंग को FINGERS की हेल्प से हम अच्छी तरीके से पूरी पूरी पर स्प्रेड कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, स्टफिंग मैंने अच्छी तरीके से पूरी तरीके से पूरी पर लगा दी है।
अब हम इसके
ऊपर रखेंगे दूसरी पूरी और अच्छी तरीके से कॉर्नर से फ्रेंड इसे मिला देंगे। देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से आप इसे प्रेस करती रहें। और फ्रेंड्स, एक नाइफ की हेल्प से हम इसके सभी कॉर्नर्स को कट कर देंगे। देखिए इस तरीके से आप सभी कॉर्नर्स को कट कर लें। पूरी के बिल्कुल बीचों बीच में हम एक कट लगाएँगे और उसके बाद हम लगाएँगे इसमें एक साइड से कट। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप एक से सवा इंच की दूरी पर कट इसमें लगा दें। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने पूरी पूरी पर कट लगा दिया है। अब मैं इसे करूँगी डबल। अब आप एक पूरी, एक साइड की पूरी पर दूसरी साइड को इस तरीके से रख दें और इसे हल्का सा ट्विस्ट कर दें इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। जो लंबी पट्टी है उसे हम इस तरीके से कट करेंगे और बीच में नाइफ की हेल्प से हल्का सा करेंगे प्रेस और इसे पकड़ के आसानी से घुमा देंगे। इसमें फ्रेंड्स आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। बस फ्रेंड्स, इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप नाइफ की हेल्प से इसे हल्का सा प्रेस करें और आसानी से इसे घुमा के बना लें। इसमें आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। इसी तरीके से आप सभी स्टेप्स के अपने ट्विस्ट रोल समोसों को बनाकर तैयार कर लें। बस फ्रेंड्स, इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपकी जो पूरी है वो ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपको इसे सेकने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने सभी ट्विस्ट समोसों को बनाकर बिल्कुल तैयार कर लिया है और एक तरफ मैंने गैस पे कढ़ाई को भी रख दिया है बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें छोटी सी मैदा की लोई को डाल के देखा है और इसमें बहुत हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। बस अब हम इसे निकाल लेंगे और अपने ट्विस्ट समोसों को इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको एक बार में दो या तीन ही ट्यूब समोसों को सेकना है और गैस की फ्लेम आपकी होनी चाहिए बिल्कुल लो टू मीडियम। फ्रेंड्स, आप इसे बहुत ही पेशेंस के साथ डीप फ्राई कीजिएगा क्योंकि इसे सेकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे सेकेंगी तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे ट्विस्ट समोसा रोल सेकर हैं बिल्कुल तैयार और ये बहुत ही ज़्यादा बने हैं अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम इसका दूसरा बैच भी सेक कर तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे अमेजिंग क्रिस्पी रोल का दूसरा बैच भी सेकर है बिल्कुल तैयार। अब हम इसे करेंगे गर्मा गर्म सर्व। अब फ्रेंड्स, आप इसे धनिया की चटनी और टमाटर सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक बार आप ये अमेजिंग रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Govil's Kitchen को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching. फिर मिलेंगे एक अमेजिंग रेसिपी के साथ।